अब आपको टर्टर से रखी इंटर्ट वर्जन के बारे में बताने जा रहे हैं थोड़ा सा इसना माडल चेंजी किया रहे है पेट्रोल और डीजल बचन जो भी इस पर देचा था उसके जबार अभी लेक्ति को आई रहे है और बाकिको सारे के सारे सबकुष भाई है एडलाइंप और ये सब साहिक साहिक रहे हैं तो वाईस आज माँ वह इसके बारे में डीटेल बतान जाने इसका कास्ट उतना है कि यूटूब चैनल पर आगा है आज हम आप लोगों को इलेक्टानी गाड़ियों का वज़ें जैसा कि इसके पहले भी मैं बताते चला रहा हूं तो आज हम आप लोगों को टाटा सेरा गाड़ी के बारे में बताने जा रहे हैं ओर टाटा सेरा में क्या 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 क्वाल्टी है कैसा ट्रांसमीसर है इंजन 梯था ये सारे के सारे चीजह हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं तो सब टाटा सेरा की जहां तक बात करते हैं ल क्रहक है तो लुक थोड़ा सा इसका अलग है ही लाइट मिए फोड़ा लाइट के जगह पर इसमें पूरा बड़ा सा एक पैनल बनाया गया है जो की लाइट देता रहता है और टाटा सेरा का कास्ट जो है 14 लाइक्स इसका एक्सपेक्टेट लांचिंग डेट फर्स्ट मार्श 2023 यानि की एक मार्श 2023 इसको भी ये लांच करेगा और जहां तक इसके प्रोड़क्ट लांच करने की बात है भी आगे साल भर का समय लगेगा लेटेस्ट अप्डेट में जहां तक इसका बात है तो नियर अबाउड ये समझीए कि टाटा इस रिविल्ड दसेरा एलेक्री कॉंसेट टाटा एक्सपोर 2020 टाटा सेरा एक्सपेक्टेट पावर ट्र इस्पेक्ट में आराइब फित पेट्रोल अडिजन, टाता सेरा फचेट रिवर खाटा इस रेप्टोल अधिस्ट ए ग्टरेफिश टाता सेरा एक्सपट एजश तॉबर टाटा सेरा फिविल्ड़ज टाटा एक्सपेक्ट टाटा शिंघ ये कॉंसेट टाटा एक्सपेश सो एक सोरूम कॉस्ट नियार बऊट फ़टीन लाक अन्रोड प्राइस और अन्रोड प्राइस आपकी चौदा लाग पड़े और ञहां तक फीचर्स की हम बात करते हैं तो फीचर्स में फ्यूल पर्फरमेंसिसका इलेक्ट्रिक है, इलेक्ट्रिक वर्जन में याता है, फॉस्ट चारजिंग इसमें आपको अलेबल नहीं है और इस तरह से ये सारे इसके इसके अलेबल है, इंजन टरंस्मीशन की जहां तक हम बात करते हैं, तो यह automatic transmission में गाड़ियो लेवल नहीं है बलकि यह manual transmission में ही काम करता है तो transmission type जो इस टाटा स्थेरा का आपको मिलता है electronic version में वो manually मिलता है तो guys यह इस तरह से आपको manual transmission काम करने वाला यह vehicle मिलेगा जैसा कि हमने प्राइस आपको बता दिया porting license का कास्ट होगा और review की बात करें तो overview में हमने आपको detail पुरा बताई दिया है एक charge में 400 km तक जाएगा और LED headlamps और taillamps दोनों इसमें लगा रहता है और dual tone lie wheels लगा हुआ है यानि कि आपको इसमें headlight नहीं देखने को मिलेगा LED lambs LED headlamps stemlamps यानि कि headlight और पीछे की जो back light होती यह दोनों मिलेगी और guys इस तरह से electric version में variant आपको इसका मिलेगा अभी आने वाले साय में जैसा कि हमने आपको बताया है कि March 2023 यानि कि 1st March 2023 में यह launching date is कराएगा